हलो नमस्कार दोस्तों आप सभी का माका अलर विन किनिश्टो अगत हैं आज हम लोग परिजात के पौदेजिसे अल सिंगार के नाम से भी जाना जैता है को लगाएंगे सबसे पहले आपको क्या करना है कि जुन नर्श्री बैग है उसको निकाल लेना है नर्श्री बैग आसानी से निकल आएगा अगर नहीं निकल ला है तो हलका सा थर्थपाना है और आपको जुन नर्श्री बैग है निकल आएगा अगर तब भी नहीं निकल ला है तो क्या आप पन्नी को किसी धारदार हत्यार से चागू हो या ब्लेट हो उससे इस पन्नी को काटकर आसानी से निकाल दीजिए आपको पॉटेंग मिक्स बनाने के लिए एक भाग गोवर्ती खात लेनी है और एक भाग जो नौर्वल मिक्टी होती है उसको लेना है फिर दोनों को आपस में अच्छी तरिके से मिक्स कर लेना है ताकि जो खाद है वो पूरी की पूरी मिक्टी में मिल जाए तो इससे आप अच्छी तरिके से मिला लीजिए अगर आपके पास कोई दुश्री खाद अब्रेबल है जैसे कि नेम ख़ली हो गया या चरसों ख़ली हो गया तो उनको भी मिला सकते हैं या आप जो शीवीड ग्रेनुवेल्स होते हैं उनको भी मिला सकते हैं जब आपका यह अच्छी तरीके से मिल जाए तो आप क्या करना है इस मिट्टी को जो ग्रोबैंग है या गंबला है जिसमें आप लगाना चाहते हैं अपने पौदे को उसमें क्या करना है इसको भालेना है तो पहले नीचे आप मिट्टी डालिए पिर अपना जो पौदा होगा उसे रख कर देखिए अगर पौदा ज्यादा नीचे जा रहा है तो उसमें और ज्यादा मिट्टी डाल लीजिए जिससे की जो पौदा है सही जो उसाई है उस पर लग जाए अब अपनी जो पौट है उसको पूरी तरीके से मिट्टी से भड़ दीजिए बस आपको जो जगए छोड़नी है वह बहुत हलकी सी छोड़नी है जिसमें थोड़ा सा पानी पढ़ता रहे ज्यादा पानी नहीं रुकना चाहिए नहीं तो जो पादा होता है वो बेकार हो जात अब आपको इसमें पानी डाल देना है अच्छी तरीके से एक बार वाटरिंग कर दीजिए जिससे की एक दू दिन आसानी से पानी चल जाए इस तरीके से आपका यह पौदा है लगका तैयार हो गया